pregnancy के दौरान महिलाओं में Hemoglobin या, या खून की कमी होना एक नॉर्मल सी बात है, ठीक है। पर क्या हम इसकी मात्रा को बढ़ा सकते हैं? क्या हम अपनी बॉडी में pregnancy के टाइम पे Hemoglobin की मात्रा को increase कर सकते हैं, खून की मात्रा को बढ़ा सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल बढ़ा सकते हैं, बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। और कौन सी है वो बातें, वो हम आगे की वीडियो में जानेंगे। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। तो सबसे पहली बात जो आपको ध्यान रखनी है pregnancy के टाइम में अपने Hemoglobin की मात्रा को increase करने के लिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने खाने में हरी सब्जियों का सेवन बढ़ाना है। जैसे कि हरे पत्तेदार सब्जियां हो गई, पालक हो गई, ब्रोकली हो गई, ठीक है। ये है वो चीज़ें हैं जिससे आपकी जो Hemoglobin की मात्रा है वो बढ़ती है, बढ़ने में हेल्प करते हैं। दूसरा, जो आपको अपनी pregnancy के टाइम पे एप्पल यानी कि सेब, अनार और चुकंदर, इन तीन चीज़ों का सेवन ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। ये भी आपके Hemoglobin को बढ़ाने में, उसका लेवल increase करने में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं, बहुत ही सहायता करते हैं। इसके अलावा आपको शक्कर के प्लेस पे गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए। गुड़ ये हमारे हेल्थ के लिए भी एक बहुत अच्छा है, ठीक है। इसके अलावा आपको पर डे दिन में कम से कम दो डेट्स या फिर आप कह सकते हैं खजूर ज़रूर से ज़रूर खाएं, उसका सेवन करें, ठीक है। इसके अलावा आपको अपने खाने में यूज़ करना है या अपने खाने की डाइट में शामिल करना है विटामिन सी रिच फूड्स, उसमें फ्रूट्स भी हो सकते हैं। ऐसा कोई भी फ्रूट या फूड जिसमें आपको अधिक से अधिक विटामिन सी की मात्रा मिले, जैसे कि हो गया है संतरे हो गए हैं, आंवला हो गया है, नींबू हो गया है। ये क्या करते हैं, ये आयरन का जो आयरन है उसकी ऑब्जर्वेशन को बढ़ाते हैं हमारी बॉडी में। इनके खाने से हमारा शरीर ज़्यादा से ज़्यादा आयरन का ऑब्जर्व करता है, ठीक है, आप ग्रहण करता है, ठीक है। इसके अलावा डॉक्टर आपको जो आयरन की टैबलेट प्रिस्क्राइब करते हैं, जो भी आयरन की गोलियां देते हैं आपकी pregnancy के टाइम पे, आप उसे ज़रूर से ज़रूर लें, पर डे लें, उसे मिस ना करें, ठीक है। ये भी एक बहुत ज़रूरी टैबलेट है, मेडिसिन है, ठीक है। क्योंकि अगर आपके शरीर में खून की कमी होगी तो वो डिलीवरी के टाइम पे काफ़ी रिस्की रहता है, काफ़ी प्रॉब्लम करता है। इसलिए आपको जो डॉक्टर्स होते हैं आपके आपके रिक्वायरमेंट, आपकी बॉडी में अगर बहुत ज़्यादा खून की कमी है तो आपको स्टार्टिंग के महीने से ही आयरन की टैबलेट प्रिस्क्राइब करते हैं। तो आप बिना किसी मिस किए या किए आप डेली उसकी सेवन करें। तो I hope कि आपको आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। तो फिर मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में, तब तक आप हेल्दी रहिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए।